नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। हर कोई चाहता है जीवन भर धन आता रहे। जो लोग अमीर हैं वो चाहते हैं कि उसके जीवन में और धन की प्राप्ति हो, और जो लोग गरीब हैं वो चाहते हैं कि उसके जीवन में इतना धन आए किसी से मांगना ना पड़े। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में हमेशा धन आता रहे तो हर शुक्रवार को कुछ चीज आपको अवश्य करना चाहिए। बिना कुछ किए जीवन भर धन आपको प्राप्त नहीं हो सकता। जो लोग अमीर होते हैं उसके जीवन में भी कभी न कभी धन की कमी होती है। अगर वो चीज, जो चीज मैं बता रहा हूं, ये चीज आप करेंगे तो आपके जीवन में हमेशा धन बहुत ही आसानी से आता रहेगा। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे जीवन भर धन चाहते हैं तो आपको क्या करना है। यहाँ पर आपको ज्ञान के साथ साथ समाधान की भी प्राप्ति होती है, इसलिए बने रहिए हमारे साथ। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित है। शुक्रवार के दिन maa laxmi को प्रसन्न करने और उनकी कृपा पाने के लिए विधि विधान से बहुत लोग पूजा करते हैं। माता लक्ष्मी धन की देवी है। इनकी कृपा से व्यक्ति को जीवन में धन और वैभव की प्राप्ति होती है। पौराणिक मान्यता के अनुसार जिन लोगों पर माता लक्ष्मी कृपा होती है उन्हें जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार की आर्थिक समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। ज्योतिष की माने तो शुक्रवार के दिन कुछ खास उपाय करने से माता लक्ष्मी हमेशा आपके ऊपर कृपा बनाए रखती है। यदि आप भी अपने घर में हमेशा सुख समृद्धि और धन की कामना चाहते हैं तो हर शुक्रवार के दिन देवी लक्ष्मी से जुड़े कुछ उपाय आपको अवश्य करना चाहिए। अगर आप ये उपाय हर शुक्रवार को करते हैं तो माता लक्ष्मी आपके जीवन में हमेशा धन की प्राप्ति करवाते रहते हैं और जीवन में कभी भी धन की आपको कमी महसूस नहीं होती है। तो आपको हर शुक्रवार को क्या करना है, आप एक से ज़्यादा चीज़ भी कर सकते हैं या आप कम से कम एक चीज़ पकड़ लीजिए, उसी को हमेशा कीजिए, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको एक एक करके बताते हैं क्या खास चीज़ आपको अवश्य करना चाहिए। ये चीज़ आप बहुत ध्यान से सुनिए। ये आज का जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, ये आपके जीवन को बना सकता है। तो सबसे पहला चीज़, शुक्रवार का आप व्रत रखने से माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती है। इस दिन सुबह और शाम के समय लक्ष्मी जी की पूजा आपको करना चाहिए। अगर आप शुक्रवार का व्रत रख सकते हैं तो अच्छी बात है, अगर आप व्रत नहीं रख सकते हैं तो कम से कम सुबह शाम माता लक्ष्मी की पूजा कीजिए। इस दिन एक मंत्र है, ये मंत्र अगर आप सुबह के समय में जाप करते हैं इससे बहुत लाभ की प्राप्ति होगी। ये मंत्र है ओम सुम शुक्राय नमः, ओम सुम शुक्राय नमः। ज्योतिष में शुक्र ग्रह को भौतिक सुख, वैवाहिक सुख, भोग विलास, शोहरत, कला, प्रतिभा, सौंदर्य, रोमांस, काम वासना सब के लिए इसको कारक माना जाता है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में भौतिक सुख हो, भोग विलास हो, प्रतिभा हो, सौंदर्य हो, काम वासना, रोमांस, हर चीज आपकी इच्छा है, तो आप शुक्रवार के दिन ओम सुम शुक्राय नमः इस मंत्र का जाप करें, आपके जीवन में हर भौतिक सुख की प्राप्ति होगी। लक्ष्मी जी को सफेद रंग अधिक प्रिय है। यदि संभव हो तो सफेद रंग की चीजों का दान करें इस दिन, शुक्रवार के दिन। कहते हैं कि शुक्रवार के दिन सफेद वस्तुओं का दान जीवन में समृद्धि लाता है। तो आप हर शुक्रवार को ना कर सके तो जो खास शुक्रवार होता है, जिन आपकी इच्छा हो, आप सफेद चीजों का दान शुक्रवार को अवश्य करें। शुक्रवार के दिन चींटियों को और गाय को आटा खिलाने से सौभाग्य में वृद्धि होती है। तो जब भी आपको मौका मिल जाए, किसी शुक्रवार के दिन आपको ऐसा मौका मिल जाए, तो आप चींटी को और गाय को थोड़ा सा आटा अवश्य खिलाइए। ये चीज आप अपने जीवन में करते रहेंगे तो माता लक्ष्मी कृपा आपको निश्चित रूप से प्राप्त होती है। शुक्रवार के दिन घी का दीपक जलाने और तुलसी के पौधे की पूजा करने से माता लक्ष्मी बेहद प्रसन्न होती है। तो हर शुक्रवार के दिन अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो वहां पर गाय के घी का दीपक आप अवश्य लगाइए, इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपकी झोली भर देगी। शुक्रवार को पूजा के दौरान मां लक्ष्मी के मंदिर में जाकर के उन्हें लाल वस्त्र, लाल बिंदी, सिंदूर, लाल चुन्नी और लाल चूड़ियां आपको अर्पित करना चाहिए। अगर आप, आपके आसपास कोई मंदिर है, मंदिर में आप जाइए, उन्हें आप लाल चीज़ें जो उन्हें पसंद होती है, लाल वस्त्र, लाल बिंदी, सिंदूर, चुन्नी, ये सब चीज़ें माता लक्ष्मी के मंदिर में आप अर्पित कीजिए। ये चीज़ अगर आप रेगुलरली करते रहेंगे तो निश्चित रूप से ऐसा मानते हैं कि माता लक्ष्मी आपके जीवन में हमेशा बनी रहती है।
शंख और घंटी में माँ लक्ष्मी का वास होता है। ऐसे में यदि आप पूजा करते समय इनका इस्तेमाल करेंगे तो माता लक्ष्मी आप पर जल्द ही प्रसन्न होगी। तो अगर आपके घर में कोई दक्षिणावर्ती शंख नहीं है तो आप शंख लेकर के आइए, घंटी लेकर के आइए, पूजा के बाद आप घंटी बजाइए, शंख से आप भगवान विष्णु का अभिषेक कीजिए, इससे माँ लक्ष्मी अति प्रसन्न हो जाती है। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को कमल का फूल चढ़ा करके अगर आप श्री सूक्त का पाठ करते हैं तो इससे जीवन में आ रही धन संबंधी सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल जाता है। बस आपको शुक्रवार के दिन एक कमल का फूल माँ लक्ष्मी को अर्पित कर दीजिए और अगर आपको श्री सुक्तम का पाठ आता है तो ये पाठ आप हर शुक्रवार को करें, ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अगर आप पाठ नहीं कर सकते हैं तो श्री सुक्तम की पाठ आप सुन भी सकते हैं। शुक्रवार के दिन काली चींटियों को शक्कर डालने से रुके काम बन जाते हैं। अगर आपका कोई काम लंबे समय से अटका हुआ है तो 11 शुक्रवार तक काली चींटियों को शक्कर आप खिलाइए। इससे क्या होगा, आपके सारे रुके काम जो है वो बनने लग जाते हैं, सारे काम आपके अपने आप हो जाएंगे। अगर आपके घर में पैसों का आगमन कुछ कम हो गया हो, पहले पैसा बहुत आता था, अब ज़्यादा पैसा नहीं आ रहा है, तो आपको इसके लिए क्या करना है ताकि फिर से पैसों का आवागमन आपके घर में बढ़ जाए, इसके लिए शुक्रवार के दिन महालक्ष्मी की उपासना आपको करना है, उनके मंत्र का जाप करना है। माता लक्ष्मी का एक मंत्र है, इस मंत्र का जाप आप हर शुक्रवार को करेंगे। मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालये प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। अगर आपको यह मंत्र बोलने में दिक्कत आए तो आप केवल एक मंत्र है, दूसरा मंत्र है श्रीम ह्रीम श्रीम, इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। लेकिन जब आप इस मंत्र का जाप करेंगे तो आपके पास एक स्फटिक की माला होना चाहिए। स्फटिक की माला से इस मंत्र का जाप करना बहुत ही ज़्यादा सर्वोत्तम माना गया है। कमल घट्टे की माला को भी आप, इससे भी आप जाप कर सकते हैं। ये दोनों माला आपके पास अगर है तो किसी एक माला से आप जाप कीजिए। अगर इनमें से कोई माला आपके पास नहीं है तो आप रुद्राक्ष की माला पर भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। अब यह है कि अगर आपके घर में पैसे का आवागमन कम हो गया है तो मैंने आपको उपाय बताई है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपके घर में पैसा तो आता है लेकिन रुकता नहीं है, तो आप शुक्रवार के दिन किसी मंदिर में जा करके माता लक्ष्मी को कमल का फूल, मखाना, बतासा, कौड़ी और शंख माँ लक्ष्मी के चरणों में अर्पित करें। माता लक्ष्मी को ये सभी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ये चीज़ें अगर आप शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को अर्पित करते हैं तो आपके घर में पैसा रुकने लगता है और आगमन पैसे का भी बढ़ जाता है।
अपने सुख सौभाग्य की वृद्धि के लिए शुक्रवार के दिन गाय की शुद्ध घी और एक कपूर की डिब्बी मंदिर में आप दान कीजिए। साथ ही मंदिर जाकर के उस कपूर की डिब्बी में से एक कपूर की टिक्किया निकाल करके अपने हाथों से वहां पर जलाइए और भगवान की आरती करें। बाकी चीज आप मंदिर में ही रहने दें। अगर आप ये उपाय करेंगे तो आपके जीवन में सुख और सौभाग्य की वृद्धि होगी। धन कभी-कभी रहता है लेकिन सुख और सौभाग्य आपको प्राप्त नहीं होता है। तो धन के साथ-साथ आप सुख और सौभाग्य की प्राप्ति चाहते हैं तो ये चीज आप हर शुक्रवार के दिन अवश्य कीजिए। अगर आपके व्यापार में मंदी चल रही है, कभी-कभी आपका व्यापार बहुत अच्छा चल रहा होता है और अचानक से व्यापार ठप पड़ जाता है, मंद पड़ जाता है, तो आप अगर अपने काम को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हैं या आपकी व्यापार मंदी पड़ गई है तो आप क्या कीजिए, शुक्रवार के दिन एक मिट्टी का बर्तन ले लीजिए, उसमें शहद भर करके उस पर ढक्कन लगा करके, मिट्टी का ही ढक्कन लगा करके अपने घर के उत्तर पश्चिम कोने में रख दीजिए। पूरा दिन वहां रहने दीजिए। अगले दिन उस शहद से भरे मिट्टी के बर्तन को मन ही मन चुपचाप अपने व्यापार की बढ़ोतरी के लिए आपको प्रार्थना करते हुए किसी एकांत स्थान पर इसे आपको छोड़ देना है। आपकी व्यापार जो मंदा पड़ गई थी, व्यापार फिर से दौड़ने लगता है। ये उपाय भी बहुत कारगर है। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास हमेशा धन बना रहे तो शुक्रवार के दिन मैंने आपको कुछ उपाय बताए हैं, लेकिन शुक्रवार के दिन कुछ चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये चीज़ें आपको शुक्रवार के दिन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, तभी आपके पास हमेशा धन बना रहेगा। कभी भी किसी को भी भूल कर भी शुक्रवार के दिन धन ना दे और ना ही किसी से उधार लीजिए। ऐसा मानते हैं कि शुक्रवार के दिन दिया गया धन कभी वापस लौटकर आपके पास नहीं आता है। इस दिन किसी को कर्ज देने से maa laxmi नाराज होती है और संबंध भी खराब होते हैं। इसीलिए आप शुक्रवार के दिन किसी को धन नहीं दीजिए और न ही किसी से उधार लीजिए। वैसे तो आपको कभी किसी का अपमान नहीं करना चाहिए, लेकिन शुक्रवार के दिन इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि इस दिन किसी का अपमान न करें। खास करके महिलाओं, कन्याओं, किन्नरों का अपमान तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। उनके बारे में अपशब्द नहीं बोलना चाहिए। महिलाओं को maa laxmi का रूप मानते हैं और उनके अपमान करने पर maa laxmi भी आपसे नाराज हो जाती है। इसीलिए ध्यान रखिए शुक्रवार के दिन आप इन चीज़ों से बचें। शुक्रवार के दिन अगर आप व्रत पूजन नहीं भी करते हैं तो आप तामसिक भोजन, खास तौर पर मांसाहार और मदिरा का सेवन आपको नहीं करना चाहिए। इस दिन पूर्ण सात्विक भोजन आपको करना चाहिए। अगर संभव हो सके तो आपको अपनी आदत में ये बना लीजिए कि इस दिन आप सात्विक भोजन ही करें। अगर आप लगातार अपने जीवन में धन लाना चाहते हैं तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में अवश्य रखना चाहिए।
शुक्रवार के दिन भूल कर भी चीनी किसी को भी नहीं देना चाहिए, इसका भी ध्यान रखिए, क्योंकि ज्योतिष में चीनी का संबंध शुक्र और चंद्र ग्रह से माना गया है, चूंकि ये सफेद रंग का होता है, इसलिए शुक्रवार के दिन चीनी देने से आपका शुक्र ग्रह कमजोर होता है और शुक्र ग्रह भौतिक सुखों का स्वामी है। शुक्र के नाराज होने से भौतिक सुख सुविधा में कमी आती है और आपकी आर्थिक स्थिति भी खराब हो जाती है। इसलिए शुक्रवार के दिन किसी को चीनी आप न दीजिए दान के तौर पर। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु की भी पूजा करना चाहिए। लक्ष्मी के साथ नारायण की पूजा करने से देवी देवता प्रसन्न होते हैं, दोनों का आशीर्वाद भी आपके ऊपर बना रहता है। अगर संभव हो तो सुबह या शाम किसी भी एक समय अपने घर में मीठा आपको अवश्य ही बनाना चाहिए। उसको सबसे पहले घर के सबसे बड़ी स्त्री को देना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके घर में हमेशा धन बना रहता है। एक चीज का और ध्यान रखिए, अपने किचन को हमेशा साफ सुथरा रखिए। साफ सुथरे किचन में माँ लक्ष्मी का वास होता है। इससे घर में वैभव, सुख, शांति का प्रवाह निरंतर बना रहता है। भूल कर भी रात के समय किचन में गंदे बर्तन नहीं छोड़ना चाहिए, इससे माता लक्ष्मी रूठ जाती है और घर में अशांति फैल जाती है। साथ ही स्वास्थ्य के खराब रहने की आशंका बनी रहती है। इसलिए अपने किचन को हमेशा ही साफ सुथरा रखें। खास करके रात में सोने से पहले सारे जूठे बर्तन धो करके ही आपको सोना चाहिए, तभी आपके घर में माता लक्ष्मी का हमेशा निवास बना रहता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें, फेसबुक पर फॉलो करें, ताकि आपके सगे संबंधी भी इस उपाय को करते हैं तो उसके जीवन में भी धन की प्राप्ति निश्चित रूप से होती है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।